नमस्कार, आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ विवाह पंचमी पूजा, जो सरल तरीके से घर पर किस प्रकार किया जाता है के बारे में। तो चलिए जानें इस, इस पूजा विधि में हमें क्या-क्या ज़रूरत पड़ती है और किस प्रकार से हम ये पूजा संपन्न कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले ये जानें कि आज दिन माता सीता जी की भगवान राम जी के साथ विवाह हुआ था, इसीलिए ये पूजा हम घर पर करते हैं तो हमारे भी गृहस्थी जीवन बहुत ही अच्छा होता है, हमें भी आशीर्वाद मिलती है। इसीलिए हम सभी को ये पूजा करनी चाहिए। ये जो पूजा है मार्गशीर्ष महीने के शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि को मनाया जाएगा और इस बार 2024 में 6 दिसंबर को मनाया जाएगा। सबसे पहले हम एक चौकी लेंगे, चौकी पर लाल वस्त्र बिछाएंगे, फिर उसके ऊपर हम चावल का आसन देंगे और थोड़े से चावल गणेश जी के लिए भी हम आसन देंगे। चावल का आसन देने के बाद सबसे पहले हम गणेश जी को विराजमान करेंगे, क्योंकि हर एक पूजा में गणेश जी को विराजमान करते हैं। फिर बाद हम का फोटो रखेंगे। हम भगवान राम जी और माता सीता और, और भी भगवान जो विराजमान होते हैं वो फोटो भी आप रख सकते हैं, या फिर राम दरबार की फ़ोटो भी आप रख सकते हैं इस प्रकार से। इसके बाद हम तिल का तेल वाला दीपक प्रज्वलित करेंगे। आप घी का दीपक भी प्रज्वलित कर सकते हैं या फिर तेल का दीपक भी प्रज्वलित कर सकते हैं। अब हम भगवान राम जी का नाम लेते हुए दीपक प्रज्वलित करेंगे। अब हमें एक लोटे में जल लेकर सभी देवी देवताओं को स्नान कराना है और गणेश जी को पहले स्नान कराएंगे, फिर उसके बाद सभी देवी देवताओं को पानी का छिड़काव करते हुए स्नान के भाव से हम स्नान कराते हैं। इस प्रकार 3 बार आपको छींटा मारनी होती है। को वस्त्र स्वरूप, वस्त्र स्वरूप हम मूली अर्पित करेंगे।
फिर उसके बाद हम जनेऊ अर्पित करेंगे। यदि आपके पास सफ़ेद जनेऊ है तो भी आप अर्पित कीजिए, या फिर आपके पास पीला है तो पीला अर्पित कीजिए, या फिर इसको आप हल्दी पीला बनाकर हल्दी से भी आप रंग कर जनेऊ को अर्पित कर सकते हैं। या फिर आपके पास जनेऊ नहीं है तो मूली को ही आप सात बार लपेट कर आप जनेऊ के रूप में अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हम फोटो में वस्त्र स्वरूप मूली अर्पित करेंगे। इसके बाद हम राम जी, राम भगवान जी को हम जनेऊ अर्पित करेंगे। अब हम सबसे पहले गणेश जी को तिलक करेंगे चंदन से, फिर उसके बाद राम जी को, फिर लक्ष्मण जी को, फिर हनुमान जी को। आज के दिन हम माता सीता को रोली का तिलक करेंगे। सबसे पहले हम सिंदूर अर्पित करेंगे, फिर उसके बाद रोली का तिलक करेंगे। माता सीता को रोली से तिलक करेंगे। आप सिंदूर भी चढ़ा सकते हैं। गणेश जी को हम दुर्ब अर्पित करेंगे। यह दुर्ब और फूल आप अर्पित कर सकते हैं। आपके पास लाल फूल हो तो आप लाल फूल अर्पित कर सकते हैं। दुर्बा है तो आप दुर्बा अर्पित कीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, कोई भी फूल आप कर सकते हैं। सभी भगवान को हम फूल अर्पित करेंगे। आपके पास इत्र है तो आप इत्र भी लगा सकते हैं। आप कॉटन की मदद से भी लगा सकते हैं, हाथों के मदद से भी आप इत्र लगा सकते हैं। इस प्रकार से हम इत्र लगा देंगे। हम सभी देवी देवताओं को धूप दिखाएंगे।
फूल हमने अर्पित कर दिया है, दीप हमने पहले ही दिखा दिया था, अब फिर हमने धूप भी हमने दिखा दिया। ये हम चार प्रकार के उपचार से हमारा पूजा हो चुका है। इसके बाद जो पंचम उपचार होता है वो होता है भोग। आपको भोग अर्पित करना है। आपने घर पर खीर बनाया हो, कुछ भी बनाया हो मीठे में, आप वो अर्पित कर सकते हैं, चढ़ा सकते हैं। ये देखिए, भोग अर्पित कर लीजिए। भोग लगाने के बाद आपको एक लोटा जल अवश्य ही रखना है। एक लोटा जल या फिर आप पानी ग्लास में भी रख सकते हैं इस प्रकार से। इसके बाद आपके पास फल हो, सीजनल फल भी हो, आप चढ़ा सकते हैं भोग में। vivah panchami के दिन माता सीता को अवश्य ही श्रृंगार का सामान अर्पित कर सकते हैं। कम से कम आपको पाँच या सोलह श्रृंगार का भी आप अर्पित कर सकते हैं। सामान जो भी सोलह श्रृंगार का है वो अर्पित कर सकते हैं। इसमें से एक दो चीज़ें आप खुद रख सकते हैं, एक दो चीज़ें आप दान कर सकते हैं। इसके बाद हम अब आरती करेंगे। सबसे पहले हमें गणेश जी की आरती करनी होती है। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेव। एक दंत दयावंत चार भुजाधार, माथे पर तिलक सोहे मूस के सवारी। इस तरह से आप आरती कर सकते हैं। आपको आरती पूरी गानी होती है। ये वीडियो लंबा हो जाता है, इसलिए मैंने आरती अपने मन ही मन गा रही हूँ। इसके बाद हम भगवान राम जी और माता सीता की और सभी देवी देवताओं की आरती करेंगे। और यही आरती को आप घर पर सभी जगह पर आप घुमा सकते हैं, सभी उस पर घुमाइए। आपके घर में जितने भी मेंबर हैं उनको भी आरती से करने दीजिए। आरती हो जाने के बाद थोड़े से आपको हाथ में जल लेना है, फिर उसके बाद आचमन करना है। पूजा में रही कमियों को क्षमा मांगते हुए हम दक्षिणा ज़रूर अर्पित करेंगे।
हाथ जोड़कर हम भगवान से मन ही मन अपने विवाहित जीवन बहुत अच्छी तरह से बीते और आपकी कृपा हम पर सदा बने रहे, इस तरह से आप प्रार्थना कर सकते हैं। और आपको इसके बाद थोड़ा सा थोड़ा सा चावल लेकर, थोड़ा सा पुष्प हाथ में रखकर आपको कथा सुननी है। कथा आपको इंटरनेट में भी मिल सकता है या फिर कोई सुनाने वाला हो या फिर आपको आता है तो हाथ में पुष्प और अक्षत लेकर कथा सुन सकते हैं। सुनने के बाद आपको ये जो हाथ में पुष्प और अक्षत है उसको इधर ही अर्पित करना है। और यदि आप सुबह के टाइम कर रहे हैं तो शाम के टाइम आपको दीपदान करनी होती है। कम से कम पाँच दीपदान आप कर सकते हैं शाम के समय। और इस प्र, इस पूजा को करने के लिए आपको व्रत रखने की ज़रूरत नहीं है और सात्विक भोजन आप कर सकते हैं घर पर और इस तरह से आप पूजा को संपन्न कर सकते हैं। आपको पांच दीपक तो अवश्य ही जलानी होती है। और ये जो सामग्री है, ये जो श्रृंगार सामग्री है वो हमने बता दिया, वो आपको आधा रखना है, आधा आप दान कर सकते हैं। और इस तरह से हम संपूर्ण जो सरल पूजा विधि है वो उसको संपूर्ण कर सकते हैं। और इसमें कुछ भी जोड़ नहीं आता है, आप सिंपल तरीके से कर सकते हैं। एक बात और ध्यान रखिए, जब भी पूजा कीजिए आप अपने हाथ पर मोली अवश्य ही बांध लीजिए। और और भी आपके घर में मेंबर है वो आपके साथ पूजा कर रहे हैं तो उनके हाथों में भी मौली बांध लीजिए और आपके हाथ में किसी से बंधवा लीजिएगा। और आज के लिए इतना ही। और आगे भी आप सरल विधि पूजा जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं ताकि और भी इसी तरह से सरल पूजा विधि देखे, वो भी जाने और कर सके। तो आप सभी को धन्यवाद हमारे चैनल को देखने के लिए।